Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम चैप्टर नंबर 8 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने जा रहे हैं, जिसका नाम है functions of marketing. यानी marketing कैसे किया जाता है, marketing के क्या फंक्शंस होते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए दोबारा से सारे वीडियोस बनाने जा रहा हूं हर एक चैप्टर के, ताकि आपको मैं बेहतरीन तरीके से सारी चीजें समझा सकूं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, मैंने आपके लिए रिवीजन लेक्चर्स के वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, आईएमपी लिस्ट के वीडियोस भी मैंने अपलोड कर दिए हैं। अगर आपको टाइम हो तो जरूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, यानी वीडियो खत्म होने के बाद जब आप डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे तो आपको कई सारी चीजों के लिंक आपको मिल जाएंगे। फिर आपकी इच्छा है कि देखना है या नहीं देखना है। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं functions of marketing. तो ये आज हम 13 functions of marketing को कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, marketing को समझने के लिए ना आपने इसका इंट्रोडक्शन वाला वीडियो देखना बहुत जरूरी है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, पहले उस वीडियो को जरूर देखिएगा, इंट्रोडक्शन ऑफ marketing, ताकि आपको marketing समझने में आसानी हो। तो आज हम डायरेक्टली कवर करने जा रहे हैं functions of marketing. 13 पॉइंट्स हैं। फ्रेंड्स, marketing क्या होता है, marketing के अलग-अलग मायने होते हैं, इसके लिए मैंने उसके लिए अलग से वीडियो बनाया हुआ है। marketing सिंपल वर्ड्स में मैं आपको बता देता हूं, एक नीड सेटिस्फाइंग प्रोसेस है। पब्लिक को वो दो जो उन्हें चाहिए, फिर हमें बिजनेस में वो मिलेगा जो हमें चाहिए। ये बिजनेस का सिंपल सा नियम है दोस्तों। marketing एक ही बात बोलता है, जो दिखेगा वही तो बिकेगा। बाकी आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, आज हम इन 13 पॉइंट्स को एक एक करके हम क्लियर करते हैं। First point is marketing research. जितनी भी बड़ी-बड़ी ब्रांडेड कंपनियां हैं वो marketing रिसर्च का हेल्प लेती हैं। क्या करते हैं, रिसर्च का मतलब होता है इन डेप्थ स्टडी। रिसर्च का मतलब होता है इन डेप्थ स्टडी। हमें पता लगाना होता है कि कंज्यूमर के नीड्स क्या हैं, उनके लाइक्स, डिसलाइक्स, टेस्ट, प्रेफरेंसेस सब बदलता रहता है, जिसको हम बोलते हैं marketing रिसर्च। अगर हमें ये पता चल जाए कंज्यूमर को क्या चाहिए, फ्रेंड्स आपको स्क्रीन पे जो चीजें दिख रही है इसमें व्हाइट कलर में देखिए, we have to find out. Marketing research की मदद से हम फाइंड आउट कर सकते हैं what do consumers want to buy, consumer को क्या खरीदना चाहता है, कंज्यूमर्स को क्या चीजें चाहिए और वो कब कौन सी चीज खरीदता है, कितनी क्वांटिटी में खरीदता है और कौन से दाम पे खरीदता है। ये सारे सवालों के जवाब हमें मिलेंगे जब हम क्या कंडक्ट करेंगे, marketing रिसर्च। तो बड़ी-बड़ी कंपनियां marketing रिसर्च पे इन्वेस्ट करती है करोड़ ऑफ रुपीस, ताकि पता चल सके कंज्यूमर क्या चाहता है और अकॉर्डिंगली वो प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करते हैं ताकि उनको मार्केट में मैक्सिमम बेनिफिट मिल सके। Point number two is buying and assembling. अब क्या होता है, मैं बेस्ट एग्जांपल आपको देता हूं प्रोडक्शन। सपोज एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री में हमने गुड्स, फिनिश गुड्स तैयार करने हैं, तो उसके लिए हमने क्या करना पड़ेगा, बाइंग एंड असेंबलिंग। बाइंग का मतलब होता है हमें रॉ मटेरियल वगैरह खरीदना पड़ेगा। असेंबलिंग का मतलब होता है एक जगह पे हमें सारी चीजें इकट्ठा करनी पड़ेंगी। तो रॉ मटेरियल हमने अलग-अलग सोर्सेज से कलेक्ट किया, यहाँ पे हम प्रोडक्शन करेंगे। प्रोडक्शन करने के बाद डिसाइड होगा कि इस प्रोडक्ट का कॉस्ट क्या है, इस प्रोडक्ट का कॉस्ट क्या है, ये फाइनली प्रोडक्ट का कॉस्ट क्या है और इसको प्रॉफिट ऐड करके हमें कितने में सेल करना है। तो marketing में ये भी एक पॉइंट है, buying and assembling. Point number three is market planning. Friends, marketing planning क्या होता है? मार्केट प्लानिंग की अगर हम बात करें तो ये एक प्रोसेस है। प्रोसेस का मतलब होता है हमें कई सारे एक्टिविटीज परफॉर्म करने पड़ेंगे, हमें चीजों को ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, डिफाइन करना पड़ेगा marketing objectives of the business, यानी बिजनेस का गोल क्या है। बिजनेस के गोल को ध्यान में रखते ही marketing स्ट्रेटेजीज बनाए जाते हैं ताकि हमें अपने टारगेट अचीव करने में आसानी हो। ये और कुछ नहीं है, मार्केट प्लानिंग का मतलब होता है एक ब्लूप्रिंट, एक नक्शा जिसके कदम पे चल के कंपनी अपने टारगेट्स को अचीव करेगी, क्योंकि बगैर प्लानिंग के किसी को भी सक्सेस मिलने वाला नहीं है। Point number four is product development. Point number four is product development. नाम से पता चलता है हर कंपनी बार-बार अपने प्रोडक्ट को डेवलप यानी अपग्रेड करना चाहती है। क्यों प्रोडक्ट को डेवलप करना है? क्योंकि जो कंज्यूमर्स होते हैं उनके रिक्वायरमेंट, उनके लाइक्स डिसलाइक्स समय समय पे चेंज होते रहते हैं। बेस्ट एग्जांपल आपका सेलफोन। पहले सेलफोन में क्या फंक्शंस हुआ करते थे और आज क्या फंक्शंस हैं, उसमें हर बार उसमें कुछ ना कुछ अपग्रेड किया गया है, कुछ ना कुछ नई चीजें उसमें लाने की कोशिश की गई है। Same is the case with the vehicle. हर चीज को अपग्रेड करने की कोशिश की जाती है ताकि कंज्यूमर को हम सेटिस्फाई कर सके, तभी तो कंज्यूमर हमारा प्रोडक्ट लेगा। तो प्रोडक्ट के डिजाइन में चेंजेस की जाती है, क्वालिटी में चेंजेस लाए जाते हैं, standard, shape, design, packaging, colour etcetera, हर चीज marketing में मायने रखती है। और product development is a continuous process. आज भी अगर आप मार्केट में एक्टिवा जैसा व्हीकल ले रहे हो तो एक्टिवा आज से पंद्रह साल से भी पुराना प्रोडक्ट है, याद कीजिए मोर देन ट्वेंटी इयर्स एक्टिवा को हो गए हैं, लेकिन बार-बार उसको अपग्रेड किया गया। Two G, three G, four G, five G, six G, A G, O G, समझा जी? हाँ, तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि इस तरह से वो बार-बार अपने प्रोडक्ट को क्या करते रहते, अपग्रेड करते रहते। Same is the case with the Pulsar, Bajaj Pulsar की अगर हम बात करें, same is the केस विद पैशन प्रो, ऐसे कई सारे प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगे, क्योंकि कंपनी बार-बार उसको क्या करते रहती है, अपग्रेडर्स प्रोडक्ट डेवलपमेंट, ताकि हम लोगों की नीड के हिसाब से प्रोडक्ट्स सप्लाई कर सकें। Next is standardization and grading, most important point है फ्रेंड्स। ये आपको टर्म्स वगैरह में भी पूछा जा सकता है, तो मैं थोड़ा डिटेल में आपको कुछ कुछ चीजें बता रहा हूं ताकि एक मार्क के लिए ऑब्जेक्टिव में या दो मार्क के लिए आपको टर्म में पूछा जाए तो आप इसको अच्छे से कवर कर सके। स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब क्या होता है, एक स्टैंडर्ड यानी एक लेवल फिक्स की जाती है। स्टैंडर्डाइजेशन वर्ड किसके लिए यूज होता है, जो फैक्ट्री में बने हुए गुड्स रहते हैं, तो एक लेवल फिक्स की जाती है कि हम क्या प्रोसेस फॉलो करेंगे, क्या साइज का प्रोडक्ट देंगे, क्या क्वालिटी देंगे, क्या डिजाइन होगा, वेट क्या होगा, कलर क्या होगा, ये सब पहले से फिक्स किया जाता है और अकॉर्डिंगली यूनिफॉर्मिटी लाने की कोशिश की जाती है, यानी हर प्रोडक्ट सेम बनना चाहिए स्टैंडर्ड के हिसाब से। And standardization is a dash process, it's a mental process, यानी दिमाग में कुछ चीजें होती है कि मैं ये क्वालिटी का प्रोडक्ट दूंगा, इससे कम देने वाला नहीं। तो स्टैंडर्डाइजेशन वर्ड फ्रेंड्स कहाँ पे यूज होता है, इंडस्ट्रियल गुड्स में यूज होता है, फैक्ट्री में बने हुए गुड्स के लिए यूज होता है। आजकल हम उसके लिए आईएसआई मार्क का इस्तेमाल करते हैं, आईएसओ का वर्ड नाम आपने सुना रहेगा, बीआईएस का आपने गोल्ड में नाम सुना रहेगा। तो इस तरह से वो मार्क लिया जाता है कि हम स्टैंडर्ड्स को यानी एक लेवल फॉलो कर रहे हैं, इस लेवल से हम कम क्वालिटी का प्रोडक्ट पब्लिक को देने वाले नहीं है। Next is grading. Grading is a physical process. Grading words friends कहां पे यूज होता है, खेती बाड़ी वाले गुड्स में। चीजों को ना ग्रेड के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से, साइज के हिसाब से, शेप के हिसाब से अलग-अलग किया जाता है। फ्रूट की बात करें, कांदे बटाटे की बात करें, चावल की बात करें, कोई भी खेती बाड़ी वाले प्रोडक्ट को हम उसके सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से हम अलग-अलग करते हैं और अकॉर्डिंगली उसका रेट चार्ज किया जाता है। तो ग्रेडिंग फिजिकल प्रोसेस है, स्टैंडर्डाइजेशन मेंटल प्रोसेस है। उम्मीद करता हूं कि ये पॉइंट आपको लंबे समय तक याद रहेगा, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। नए तरीके से सारी चीजें मैं अभी आपको सिखाने जा रहा हूं, पुराना कुछ भी नहीं रहा दोस्तों। Next is packaging and labelling. Packaging क्या होता है, designing the package for the product. कोई भी प्रोडक्ट जब आपके हाथ में दिया जाता है, यानी कंज्यूमर को प्रोडक्ट बेचा जाता है, तो उसको पैक करके लोगों के सामने लाया जाता है, जिसको हम बोलते हैं पैकेजिंग। पैकेजिंग करना बहुत जरूरी है क्योंकि इससे हम ब्रेकेज को अवॉइड कर सकते हैं, डैमेज डिस्ट्रक्शन को अवॉइड कर सकते हैं। अगर गुड्स को अच्छे से पैक नहीं करेंगे तो गुड्स ट्रांजिट में यानी ट्रांसपोर्ट में डैमेज हो जाएंगे, पब्लिक को नुकसान हो सकता है। तो इसके लिए अच्छे से गुड्स को पैक किया जाता है। और पैकिंग मटेरियल में हम लोग कई बार बॉटल का इस्तेमाल करते हैं, कंटेनर का इस्तेमाल करते हैं, प्लास्टिक बैग्स का इस्तेमाल करते हैं, टिन का इस्तेमाल करते हैं, वुडन बॉक्स का इस्तेमाल करते हैं, जूट बैग्स का इस्तेमाल करते हैं, बबल बैग्स, परफ्यूम की बॉटल आपने देखी रहेगी, बबल बैग्स, बबल बैग्स आपने देखे रहेंगे, परफ्यूम की बॉटल। मैं जब छोटा था ना तो उससे बहुत खेलता था, पिचिक पिचिक करके आवाज़ आती थी, पटाखों वाली आवाज़ आती थी उसमें से। शायद आपने वो देखा नहीं, देखा तो मैं जवाबदार नहीं हूँ। पैकिंग फोम एक्सेट्रा। आज भी आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो कई बार आपको कई सारी चीज़ें अच्छे से पैक करके आप तक पहुंचाई जाती है ताकि वो रास्ते में ट्रांजिट में डैमेज ना हो। पैकेजिंग के साथ एक और वर्ड आता है लेबलिंग, यानी लेबल लगाना। लेबल क्या होता है? प्रोडक्ट के ऊपर जो स्लिप लगा रहता है उस स्लिप पे सारी इंफॉर्मेशन होती है। फ्रेंड्स, कभी भी प्रोडक्ट लेते समय, शॉपिंग करते समय पढ़ते हो या ऐसे ही प्रोडक्ट ले लेते हो? हमारे देश में ना पढ़े लिखे अनपढ़ बहुत पाए जाते हैं। हमेशा वहां पे चेक करना चाहिए सबसे पहले date of manufacturing, date of expiry. Product के बारे में, खाने पीने के प्रोडक्ट्स है तो एनर्जी लेवल का चार्ट दिया रहता है, प्रोडक्ट वेज है कि नॉन वेज है वो लिखा रहता है, प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग लिखा रहता है, डायरेक्शंस फॉर यूज लिखा रहता है। ऐसी बहुत सारी इंफॉर्मेशन ना लेबल पे लिखी रहती है। अब आप कितना पढ़ते हो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आज ही पढ़ना स्टार्ट करें, आपको बहुत सारा ज्ञान मिलेगा। ये जो स्लिप हम लगाते हैं जिसके ऊपर सारी इंफॉर्मेशन होती है, इसको हम लेबल बोलते हैं और इस पूरे प्रोसेस को नाम दिया जाता है लेबलिंग। स्लिप जो प्रोडक्ट के ऊपर लगाई जाती है, जैसे कंपनी का ब्रांड नेम लिखा रहेगा, बाकी सब चीजें लिखी रहेंगी तो उसको लेबल बोलते हैं। लेकिन ये पूरा प्रोसेस, इसको बनाना लगाना, तो इसको हमने नाम दे दिया लेबलिंग। उम्मीद करता हूं कि ये पॉइंट आपको क्लियर रहा, क्लियर हुआ रहेगा friends, packaging and labelling. Next is branding. Branding क्या होता है? ब्रांडिंग का मतलब होता है प्रोडक्ट को अपनी पहचान देना, स्पेशल आइडेंटिटी देना प्रोडक्ट को, एक यूनिक ब्रांड नेम। इससे क्या होता है, हमें कंपटीशन फेस करने में आसानी होगी। जितने भी नाम आपने सुन रखे हैं वो सब ब्रांड नेम्स हैं। फॉर एग्जाम्पल साबुन की बात करें तो लक्स एक ब्रांड नेम है, डव एक ब्रांड नेम है, लाइफ बॉय एक ब्रांड नेम है। तो इससे क्या होता है, प्रोडक्ट पहचानने में, प्रोडक्ट को लेने में, दुकानदार से शॉपिंग करने में हमें आसानी होती है। और यही चीज, ये नाम ही हमें हमारे प्रोडक्ट को दूसरे कंपनी के प्रोडक्ट से क्या करता है, अलग करता है, ताकि हमें कंपटीशन फेस करने में आसानी हो। तो प्रोडक्ट को आइडेंटिटी देने के लिए कई बार नाम का इस्तेमाल करते हैं, नाम के साथ लोगो भी हो सकता है, कलर कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, कोई स्टेटमेंट, कोई स्लोगन भी हो सकता है, जैसे कि yes the taste of India, नाम सुना रहेगा, आज कुछ तूफानी करते हैं। ऐसे कई सारे स्लोगन्स आपने पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। मैं गाने की बात नहीं कर रहा हूँ, ऐड की बात कर रहा हूँ, ऐसा आपने सुना रहेगा। तो इस तरह के कई बार स्लोगन्स वगैरह भी उसके लिए बनाए जाते हैं ताकि लोगों को प्रोडक्ट आइडेंटिफाई करने में, पहचानने में आसानी हो। फ्रेंड्स, जब हम ब्रांड को रजिस्टर्ड करते हैं तो वो ट्रेडमार्क बन जाता है। ट्रेडमार्क बन गया यानी इसको हम कॉपी नहीं कर सकते। अगर ट्रेडमार्क को कॉपी करते हैं तो फिर सामने वाला जिसका आपने प्रोडक्ट कॉपी किया है वो आपके खिलाफ केस फाइल कर सकता है। तो ये हमारे लिए एक एक तरह का इंटेंजिबल एसेट है, इसका हमें लॉन्ग टर्म में बेनिफिट मिलता रहेगा। कई सारी एक्स्ट्रा चीजें बता रहा हूँ दोस्तों ताकि आपका नॉलेज का लेवल बढ़ता रहे, फ्यूचर में आपको बेनिफिट मिलता रहे। Next is customer support service. अब फ्रेंड्स क्या होता है, customer is the king in the market. Market का राजा है, market का बादशाह है। राजा लिखना है, रानी क्वीन नहीं लिखेगा। कुछ लोगों को फील हो सकता है कि हम किंग क्यों लिखें, हम क्वीन क्यों नहीं लिखें, आपकी मर्जी, आप जो चाहो लिख सकते हो। तो बिजनेसमैन को ना कस्टमर को सेटिस्फाई करना होता है। अगर कस्टमर को सेटिस्फाई करना है तो हमें कस्टमर को अपनी ओर अट्रैक्ट करने के लिए तरह तरह की सेवाएं प्रदान करनी होंगी। जैसे प्रोडक्ट बेचने से पहले सर्विस दे रहे हो तो प्री सेल्स सर्विस, कोई सेल्समैन आएगा आपसे बराबर बातचीत करेगा, प्रोडक्ट के बारे में बताएगा, आपके डाउट्स क्लियर करेगा। प्रोडक्ट बेचने से पहले कुछ सर्विस आपको दी जाती है। फिर कस्टमर हेल्पलाइन, आप उसमें फ़ोन करके आप पूछ सकते हो, आपको जो भी कंफ्यूजन है, डाउट्स है, आप क्लियर कर सकते हो। प्रोडक्ट आपने खरीद लिया तो प्रोडक्ट बेचने के बाद अगर आपको प्रोडक्ट में कुछ प्रॉब्लम आती है तो आफ्टर सेल्स सर्विस, आप सर्विस सेंटर में जाते हो। अगर आपका मोबाइल बिगड़ गया तो आप, आप सर्विस सेंटर में जाते हो, अकॉर्डिंगली आपको वो हिसाब से सर्विस दी जाती है। टेक्निकल असिस्टेंस यानी टेक्निकल सपोर्ट आपको प्रोवाइड किया जाता है। प्रोडक्ट का डेमो वगैरह चाहिए तो कई बार आपको डेमो दिखाया जाता है ताकि आपको सिलेक्शन करने में, प्रोडक्ट लेने में और हमें प्रोडक्ट बेचने में आसानी हो। That is customer support service. Next is pricing of the product. Friends, price क्या होता है? Exchange value of product. जब हम market से कोई प्रोडक्ट लेते हैं तो उसका जो दाम होता है उसको हम बोलते हैं प्राइस। किसी भी प्रोडक्ट का सक्सेस और फेलियर डिपेंड करता है किसके ऊपर? प्राइस के ऊपर। प्राइस ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, कम भी नहीं होना चाहिए। ज्यादा होगा तो लोग अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, अफोर्ड नहीं कर पाएंगे यानी फिर ज्यादा माल नहीं बिकेगा। अगर प्राइस बहुत ही कम रखा तो फिर जितना मैं प्रॉफिट बिजनेस में कमा सकता था उतना नहीं कमा पाऊंगा। तो ये मोस्ट डिफिकल्ट फैक्टर है कि किस तरह से हम प्राइस प्रोडक्ट के फिक्स करेंगे। इसके लिए कुछ फैक्टर्स को हमने ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। क्या क्या चीजें? पहला उसमें आता है cost of production, white colour में लिखा हुआ आप देख लीजिए, प्रोडक्शन का कॉस्ट कितना है, हम कितना प्रॉफिट मार्जिन उसमें ऐड करना चाहते हैं, सामने वाला कॉम्पिटिटर इसे क्या रेट में बेच रहा है, क्योंकि अगर हम उससे ज्यादा प्राइस चार्ज करेंगे तो फिर अपना माल ज्यादा बिकने वाला नहीं है। Demand for the product, market में उसकी डिमांड ज्यादा है कम है, ज्यादा डिमांड है तो हम ज्यादा प्राइस चार्ज कर सकते हैं and vice versa. Market conditions क्या है, market के हालात क्या हैं, तो इस सारी बातों को ध्यान में रखते हुए प्राइस फिक्स करना चाहिए और सिचुएशन को देख के प्राइस में क्या करने चाहिए, changes as per the needs of the market. For example, corona lockdown जब लगा तो स्टार्टिंग में आपको मास्क महंगे मिल रहे थे, सैनिटाइजर हैंड वॉश बहुत महंगे हो गए थे उस टाइम पे, दवाइयां भी बहुत महंगी हो गई थी, ब्लैक चल रही थी हर चीजों की, क्योंकि डिमांड बहुत ज्यादा थी। लेकिन अभी एट प्रेजेंट इन चीजों की डिमांड क्या हो गई है, कम हो गई, तो इन सब के दाम भी कम हो गए। तो ये सारी बातें देखनी पड़ती है और अकॉर्डिंगली प्राइस को कंपनी समय समय पे क्या करती रहती है, फ्लक्चुएट करती रहती है, चेंजेस लाते रहती है। उम्मीद करता हूं ये प्राइसिंग ऑफ द प्रोडक्ट आपको पॉइंट समझा रहेगा दोस्तों। Point number 10 is promotional channels. Promotion क्या होता है, हमें प्रोडक्ट का सेल बढ़ाना है तो उसके लिए ना हम लोग प्रमोशन करते हैं। प्रमोशन में बहुत सारी बातें आती है, उसके लिए हम कह सकते हैं प्रमोशन मिक्स। हमें कंज्यूमर को प्रोडक्ट के बारे में कई सारी बातें बतानी होती है, प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देनी है, उसके फीचर्स बताने, उसका प्राइस बताना है और उनको एनकरेज करना है कि वो हमसे वो प्रोडक्ट ले। तो हम कई सारे हथियार का इस्तेमाल करते हैं ताकि कंज्यूमर को हम अपने जाल में फंसा सके। वो व्हाइट कलर में दिया हुआ है, पहला पहला है advertising. Through an ad company makes people mad. ये परफ्यूम लगाओगे दुनिया तुम्हारे पीछे, ऐसा लगा के देखना कुछ होने वाला नहीं है, कुत्ते के अलावा और कोई नहीं आएगा। सोच समझ के परफ्यूम का इस्तेमाल करें। एडवर्टाइजिंग की हम बात कर रहे हैं, बराबर है। कोई भी जिद्दी दाग हो इससे निकल जाएगा, दाग निकले ना निकले लेकिन आपकी जेब से पैसा जरूर निकल जाएगा। पर्सनल सेलिंग यानी सेल्समैनशिप की हम बात करते हैं। आते होंगे कई बार आपके घर पे या दुकान पे आप शॉपिंग करने जाते हैं तो वहां पे भी आपको सेल्समैन मिल जाते हैं। पब्लिसिटी की जाती है, सेल्स प्रमोशन के स्कीम्स होते हैं, buy one get one free, 50% off, 25% off, 25% extra, exchange offer, ये कार्ड से पेमेंट करोगे तो so and so rupees off, offer इतने समय के अंदर है, अगर आप जल्दी से अभी प्री बुकिंग करते हो तो आपको एडवांस पेमेंट करते हो तो आपको ये प्राइस पे आएगा। इस तरह से वो प्रमोशन किया जाता है ताकि आपकी जेब से, आपकी जेब से पैसा निकाल सके। बस इतना ही, अपनी जेब में डालना है ना उनको। नेक्स्ट, डिस्ट्रीब्यूशन। अब डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है फ्रेंड्स? डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है movement of finish goods from the place of production to consumer. Producer का माल अगर हमें कंज्यूमर तक पहुंचाना है तो हमें बहुत सारे एक्टिविटीज परफॉर्म करने पड़ेंगे, जैसे ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी का इस्तेमाल करना पड़ेगा, सही समय नहीं है तो गोदाम का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो भी हमारे पास मटेरियल है उसको हैंडल करना पड़ेगा, इन्वेंट्री यानी स्टॉक को कंट्रोल करना पड़ेगा, ऑर्डर प्रोसेसिंग होता है और कस्टमर सर्विस, ये सारी चीजें उसमें आती है। फॉर एग्जाम्पल, आपने फ्लिपकार्ट अमेजोन से कोई प्रोडक्ट मंगाया है तो आप उसमें ट्रैक कर सकते हो, प्रोडक्ट एक जगह से पैक होके निकलता है, फिर वो ट्रांसपोर्ट में पहुंचता है, एक व्यक्ति वहां पे आपके एरिया तक पहुंचाता है, फिर आपके एरिया से दूसरा बंदा लेके आपके घर तक आके पहुंचाता है। तो इसमें बहुत सारी चीजें आती है जिसको हम बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन, यानी हर एरिया में प्रोडक्ट पहुंचाने की कोशिश की जाती है जहां पे प्रोडक्ट की डिमांड है। And the next one is transportation friends.
आईएमपी है, transportation creates dash utility, place utility. Product लोगों तक पहुंचाने के लिए हम कई मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। व्हाइट कलर में लिखा हुआ है रोड, रेल, एयर, वाटर, इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। पाइपलाइन ट्रांसपोर्ट भी खास करके लिक्विड पेट्रोलियम जो है, गैस वगैरह जो है लोगों तक पहुंचाया जाता है। जैसे मुंबई में गैस की कनेक्टिविटी दी गई है, कनेक्शन दिया गया है, यहाँ पे सिलेंडर आता है लेकिन वहाँ पे कनेक्टिविटी दिया गया है, तो पाइपलाइन के जरिए भी लोगों तक प्रोडक्ट पहुंचाए जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से प्रोडक्ट आप तक पहुंचाने की कोशिश की जाती है। वो डिपेंड करता है नेचर ऑफ प्रोडक्ट क्या है, ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट क्या है, वो सब चीज़ें मैटर करते हैं और अकॉर्डिंगली मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट को सिलेक्ट किया जाता है। और प्रोडक्ट आपको सेफली पहुंचाना है तो वो हिसाब से सही मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन को सिलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट सस्ता भी होना चाहिए और अच्छा भी होना चाहिए। तो वो डिपेंड करता है क्या प्रोडक्ट है, सस्ते वाले प्रोडक्ट हैं, महंगे वाले प्रोडक्ट हैं, ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स हैं, पेरिशेबल प्रोडक्ट्स हैं, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है जिसको ध्यान में रखते हैं। प्लस उसका सेल कितना है, फ्रीक्वेंसी का लेवल क्या है, इस प्रोडक्ट के ऊपर हम कितना रिलायबिलिटी कर सकते हैं, स्पीड क्या रहेगी, वो सब डिसाइड करना पड़ता है। और अकॉर्डिंगली ट्रांसपोर्टेशन जो है फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड की जाती है ताकि प्रोडक्ट आप तक पहुंचा सके। Last point is warehousing. Friends, there is a time gap between production and distribution. आज ही माल बना है, आज ही बिकेगा, इसलिए जरूरी नहीं, तो टाइम गैप है, इसके लिए लास्ट लाइन में एक मार्क का ब्लैंक है। वेयरहाउसिंग क्रिएट्स टाइम यूटिलिटी। हमें सही समय आने तक लोगों तक प्रोडक्ट पहुंचाना होगा। जब तक सही समय नहीं है हम गोदाम में चीजों को रख देते हैं और गुड्स को हमने सेफली रखना है, किसी भी प्रकार का नेग्लिजेंस, लापरवाही नहीं होनी चाहिए, गुड्स डैमेज नहीं होने चाहिए। वेयरहाउसिंग की मदद से हम गुड्स को आसानी से सही समय आने पे स्मूथली जो है मूव कर सकते हैं from one place to another. अब सवाल यह है कि गोदाम का इस्तेमाल कौन-कौन करते हैं। लास्ट लाइन में लिखा हुआ है, सेकंड लास्ट लाइन में रिटेलर्स, होलसेलर्स एंड मैन्युफैक्चरर्स बड़े पैमाने पे गोदाम का इस्तेमाल करते हैं अपनी अपनी ज़रूरत के हिसाब से। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे 13 पॉइंट्स जिसको हमने कवर किया functions of marketing में। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इतना ही नहीं दोस्तों, अभी मैं आपको बता दूं, आज हमने marketing का एक टॉपिक कवर किया है। अगर आपको मेरे कई सारे वीडियोस देखने की इच्छा है तो एक तो डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ चीज़ें मिल जाएंगी, दूसरा तरीका आपके सामने स्क्रीन पर है। जैसे ही आप मेरे चैनल study Tips पे क्लिक करोगे ना तो होम पेज ओपन होगा, वहां पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करोगे ना तो कई सारे videos chapter wise, standard wise बने हुए हैं, आप उसमें जाके कोई भी वीडियोस देख सकते हैं, सुन सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि मैं आपको एक टॉपिक समझा पाया हूंगा। Thank you all for your love and support.